Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर हम सिर्फ बीते पाँच सालों की बात करें तो हमारे पास मल्टीपल ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिसको देखने के बाद, पढ़ने के बाद हम कह सकते हैं कि China के रिलेशन यूएस के साथ बेहद खराब हुए हैं और ये रिलेशन खराब ही रहेंगे जब तक China के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग बने रहेंगे। रिसेंट जो China और यूएस के बीच में पॉइंट ऑफ एस्केलेशन है वो है tiktok को लेके, जहां पे गवर्नमेंट ऑफ यूएस ने tiktok को ये कहा कि वो किसी यूएस बेस्ड कंपनी को tiktok बेच दे। अगर ऐसा tiktok नहीं कर पाता है तो tiktok को यूएस में कंप्लीट तरीके से बैन कर दिया जाएगा। इन्हीं सब चीजों को देखते हुए Antony Blinken secretary of state तीन दिनों के ऑफिशियल विजिट पे China जाते हैं, जहां पे उनका अटेम्प्ट रहता है कि किसी भी तरीके से China के साथ यूएस के रिलेशन को नॉर्मल किया जाए। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका का आर्टिकल, जहां पे आप देख सकते हैं इस तरीके से एंथनी ब्लिंकन को दिखाया जा रहा है, जैसे कि एंथनी ब्लिंकन China पहुंचते हैं और चाइनीज गवर्नमेंट को, खास करके प्रेसिडेंट शी को या वहां के फॉरेन मिनिस्टर को धमका के आते हैं। वहीं अगर मैं आपको चाइनीज अखबार का हेडलाइन दिखाऊं तो इस हेडलाइन को पढ़ के आपको ये लगेगा कि प्रेसिडेंट शी जिन ने एंथनी ब्लिंकन को इन अ वे धमकी दी और कहा कि यूएस जो कहता है वही करे। कहने का मतलब है शी जिनपिंग का कि यूएस कहता कुछ और है, करता कुछ और है। तो इससे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अपने अपने देश का जो मीडिया आउटलेट होते हैं वो एजेंडा सेट करते हैं और अपने देश को एक स्ट्रॉन्गर पोजीशन में दिखाते हैं। तो इसीलिए भी जब हम geopolitical न्यूज़ को पढ़े और एनालाइज करें तो ये बेहद ज़रूरी होता है कि हम अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे जाके सेम इन्फॉर्मेशन को पढ़ें ताकि हम कुछ एक बैलेंस तरीका से उस न्यूज़ को समझ सके, पढ़ सकें। एंथनी ब्लिंकन China पहुंचते हैं 24 तारीख को और वहां से 24, 25 और 26 तारीख तक वहां पे रहते हैं। इसी बीच मल्टीपल राउंड्स ऑफ कॉन्वर्सेशन हुए हैं एंथनी ब्लिंकन और चाइनीज काउंटर पार्ट से। इसी बीच दोनों देशों ने प्रेस को ब्रीफ किया और कुछ अलग-अलग मुद्दों के ऊपर बात की, लेकिन ना ही तो China ना ही तो यूएस ने कोई खास क्रिटिकल इंफॉर्मेशन को शेयर किया। इसी बीच वैसे एक्सपर्ट्स जिनका काफी अच्छा समझ है China और यूएस के रिलेशन को लेके, उनका ये मानना था कि एंथनी ब्लिंकन का China विजिट कुछ खास फ्रूटफुल रहेगा नहीं, और एग्जैक्टली कुछ हुआ भी ऐसे ही। जहां पे यूएस के लिए आज अगर कोई सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर है तो वो है China, और सेम China के लिए भी है। जितना डिपेंडेंट यूएस China के ऊपर है उतना ही डिपेंडेंट China भी यूएस के ऊपर है। अब क्योंकि बहुत हद तक हम वेस्टर्न मीडियाज को या यूरोपियन मीडियाज के इंफॉर्मेशन को कंज्यूम करते हैं, तो इसके कारण हमें लगता है कि जो यूएस करता है या कहता है वो ज्यादा सही है, और वैसे देश जिनका यूएस के साथ रिलेशन अच्छा नहीं है, अगर वो कुछ करते हैं या कहते हैं तो वो थोड़ा सा उसे हम नेगेटिव से लेते हैं। जब आखिरी दिन यानी कि जब 26 अप्रैल को Antony Blinken president Xi Jin से मिलते हैं तो प्रेसिडेंट कहते हैं कि यूएस China को एज एन पार्टनर ले, ना कि एज एन एडवर्सरीज ले। कहने का मतलब है कि बीते पाँच सालों में China ने भी बहुत सारे कंपनीज के ऊपर, खास करके टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज के ऊपर या समझ ले इलेक्ट्रॉनिक कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस लगाए या इंपोर्ट ड्यूटी को बढ़ा दिया। ऐसा ही कुछ किया गया है यूएस के द्वारा भी। यूएस के रिलेशन उन सभी देशों के साथ अच्छे हैं जिनके संबंध China के साथ अच्छे नहीं है और China भी कुछ वैसे ही कर रहा है, उन सभी देशों के साथ अपने नज़दीकी को बढ़ा रहा है जिन सब देशों के साथ यूएस के रिलेशन अच्छे नहीं है। अब प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का जो सबसे बड़ा कंसर्न था यूएस को लेके वो ये है कि उनका कहना है कि यूएस कहता कुछ और है और करता कुछ और है, और एग्जैक्टली इसी चीज को वो रेज करते हैं Antony Blinken के सामने। और वहीं पे Antony Blinken China के सामने ये कंसर्न रेज करते हैं कि जिस तरीके से China Russia को आर्म्स या वेपन्स बेच रहा है ये काफी डिस्टर्बिंग है। तो कहने का मतलब है कि China भी Russia को या ईरान को या नॉर्थ कोरिया के करीब जा रहा है। जिस तरीके से यूएस यूक्रेन को सपोर्ट कर रहा या इसराइल को सपोर्ट कर रहा या बहुत हद तक उन सभी देशों को सपोर्ट कर रहा जो यूएस के साथ में है या उसके फेवर में रहते हैं। तो कहने का मतलब है कि एग्जैक्टली ये कह पाना कि कौन कितना सही है कौन कितना गलत है ये बेहद मुश्किल है या कह ले इनफैक्ट इम्पॉसिबल है। अगर नॉर्थ कोरिया से नज़दीकी बढ़ाना गलत है या तो अगर किसी भी तरीके से Russia को वेपन देना गलत है तो यूएस किस तरीके से ये जस्टिफाई करेगा कि यूक्रेन को वेपन देना सही है। सो नॉर्मली क्या होता है कि जब भी दो देशों को आपस में संबंध को अपने और मजबूत करने होते हैं तो उनके बीच में जो डेलीगेशंस होते हैं वो काफी हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स होते हैं। कहने का मतलब है कि डिसीजन मेकिंग लीडर्स का प्रेजेंस होता है मीटिंग्स में और वो लोग फ्रीक्वेंटली मिलते हैं। तो ऐसा ही कुछ प्रपोजल रखा गया China और यूएस के द्वारा म्यूचुअली। अगर हम बात करें तो Taiwan हो गया, फिलीपींस हो गया, साउथ कोरिया हो गया या जापान हो गया, इन सब के रिलेशन यूएस के साथ काफी अच्छे हैं। वहीं पे अगर हम देखेंगे तो इन सभी देशों के जो रिलेशन है वो China के साथ बुरे हैं। तो कहने का मतलब है कि बहुत बार ऐसा हुआ कि यूएस मिलिट्री Taiwan के मिलिट्री के साथ म्यूचुअल या ज्वाइंट ऑपरेशन करते हैं, वैसा ही कुछ देखा गया है फिलीपींस के साथ भी। तो इन्हीं सब चीजों को China की तरफ से भी उठाया गया है और यूएस को ये बताया गया है कि आप Taiwan हो गया या फिलीपींस हो गया, इन सबको आप वेपन्स वगैरह ना दें। रिसेंटली अभी दो से तीन दिनों पहले ही यूएस के सेनेट में एक बिल पास किया गया जहां पे लगभग कुछ 61 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का एड मिलेगा यूक्रेन को। उसी बिल में कुछ 8 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का जो एड था वो मिलेगा Taiwan को। और Taiwan और China के बीच में रिलेशंस बेहद खराब है, जहां पे Taiwan के बारे में China कहता है कि ये उसी के देश का हिस्सा है और बदले में Taiwan अपने आप को एक कंप्लीट इंडिपेंडेंट कंट्री घोषित करता है। तो इन अ वे हम कुछ ऐसे समझ सकते हैं कि चाहे China हो चाहे यूएस हो, दोनों बढ़ चढ़कर कोशिश तो कर रहे हैं कि रिश्ते में सुधार लाया जाए, लेकिन उसके बावजूद China और यूएस के जो रिलेशंस हैं वो अच्छे होते हुए दिख नहीं रहे हैं। मल्टीपल ऐसे हमारे पास एग्जाम्पल्स है जहां पे China ने ये क्लेम किया है कि यूएस के द्वारा उनके ऊपर जासूसी की जा रही है, वहीं यूएस ने भी मल्टीपल टाइम से क्लेम किया है कि चाइना उनके देश के अंदर जासूसी करता है या करवाता है। लेकिन एक चीज़ तो गारंटेड है कि ना ही तो चाइना ना ही तो यूएस एक हद के बाद अपने रिश्ते को खराब नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि दोनों देश एक ग्लोबल सुपर पावर है और दोनों देशों के पास न्यूक्लियर वेपन है। तो इसलिए भी ये लोग कभी एक हद के बाद रिश्ते खराब नहीं करेंगे। इन केस अगर कभी यूएस और चाइना वॉर लाइक सिचुएशन में आते हैं तो किसी की भी जीत हो या किसी की भी हार हो, लेकिन वॉर डैमेज इतना हो जाएगा कि उस वॉर डैमेज से रिकवर करना ही बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो अगर मैं इस वीडियो को कंक्लूड करूं तो इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने पाँच से छह आर्टिकल्स मैंने पढ़े। उन सभी आर्टिकल्स को पढ़ के मुझे ऐसा लगा कि ना ही तो चाइना झुकना चाहता है यूएस के सामने, ना ही तो यूएस झुकना चाहता है चाइना के सामने। तो इन अ वे ये जो टेंशन का एटमॉस्फेयर रहेगा बिटवीन चाइना और यूएस, ये बना ही रहेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.